Hello friends, welcome to सरकारी रिजल्ट अड्डा। दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूं कि resume कैसे बनाते हैं। इस वीडियो पर आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप resume बनाना सिखाया जाएगा। Resume बनाने में लगभग लाखों लोगों को हर साल प्रॉब्लम आती है और अगर आपने इस वीडियो को शुरू से आखिरी तक देख लिया तो आपको resume बनाने में बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन अगर आप ज़्यादा मेहनत नहीं करना चाहते तो आप लोगों के लिए resume के पंद्रह फॉर्मेट तैयार किए गए हैं, आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और कमेंट में पिन किया गया है, आप वहां से उसको डाउनलोड कर लें। इसमें केवल आप अपना फ़ोटो, नाम और कुछ जानकारी कॉपी पेस्ट करके resume बना सकते हैं। तो सबसे पहले बता दें, इसको डाउनलोड करने के लिए मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहां पर जाएंगे, यहां पर डाउनलोड हेयर पे क्लिक करेंगे तो ये resume आ जाएगा। आप इसको यहाँ पर फॉर्मेट डाउनलोड कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। इसी तरह ढेर सारे हैं। आप यहाँ पर big data analytics, B Com, bio informatics, chemical engineering, computer science, digital marketing, इन सब के लिए अलग अलग फॉर्मेट तैयार किए गए। फाइनेंस, लॉ, मास कम्युनिकेशन और इसी तरह एम बी ए आप देख सकते हैं, और पेट्रोलियम इंजीनियरिंग, पॉलीटेक्निक, इन सब के लिए फॉर्मेट तैयार किया गया है, आप देख सकते हैं। और इसमें केवल आप कुछ चेंजेस करके इसको स्टेप बाय स्टेप बना सकते हैं। तो ये तो बात थी कॉपी पेस्ट करके आप कैसे बना सकते हैं, लेकिन जिन लोगों को खुद से बनाना है उसके लिए मैं बताता हूँ आपको कैसे बनाना है स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए शुरू करते हैं resume को कैसे बनाना है। तो resume बनाने के लिए आपको सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जाना होगा। आप वहां जाएंगे, उसके बाद आपको यहां पर इंसर्ट का ऑप्शन होगा, आप इंसर्ट पे टेबल पे क्लिक करेंगे और यहां पर आप पांच टेबल सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसमें आपको फोटो और परमानेंट एड्रेस डालना होगा। तो आप इसको फिर आप इसकी हाइट जो है वन पर कर दें और इसको आप ट्वेंटी तक ले जाएं। इसको आप इसको खींच के, इसके बाद आप टेबल वन और टेबल टू को छोड़ के टेबल थ्री और फोर को सेलेक्ट करें और यहाँ पर लेआउट में जाएं। यहाँ पर आप हाइट देख सकते हैं, विड्थ देख सकते हैं। यहाँ पर हाइट जो है आप वन पॉइंट टू फोर कर दीजिए इसको, आप देख सकते हैं इसकी हाइट वन पॉइंट टू फोर है। इसके बाद आपको यहाँ पर इंसर्ट के ऑप्शन में आना है और टेबल पे क्लिक करना है। टेबल पे क्लिक करेंगे, ड्रॉ टेबल आएगा। आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है जिसमें आपको परमानेंट एड्रेस लिखना है। ये ड्रॉ कर दिया। इसके बाद इधर आपको फोटो लगाना है, इसके लिए आपको एक इधर लाइन ड्रॉ करनी है। यहाँ पर आप पहली और लास्ट की लाइन को छोड़कर एक लाइन ड्रॉ करें। उसके बाद आप यहाँ पर अपने कॉन्टैक्ट डिटेल के लिए एक लाइन ड्रॉ करें। इसके बाद आपको क्या करना है, पहली लाइन पे जाना है और इसको यहाँ पर ये सिलेक्ट करना है और इस पर टॉप बॉर्डर पे क्लिक करना है। उसके बाद आप यहीं पे आएंगे और राइट बॉर्डर पे क्लिक करें। ये आप लाइन हट गई है, आप देख सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे फोटो लगाना है, तो इसके लिए आप इसको सिलेक्ट करें और सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे माउस से तो मर्ज सेल आ जाएगा। मर्ज कर दीजिए इसको, आप देख सकते हैं आप यहाँ पर फोटो लगा सकते हैं। उसके बाद इन दो सेल को आप सिलेक्ट करें और राइट क्लिक करें। उसके बाद मर्ज सेल का ऑप्शन आएगा, मर्ज कर दें। यहाँ पर आपको अपना नेम डालना है, चलिए नाम डाल देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर प्रेजेंट एड्रेस डालना है।
एड्रेस को आप बोल्ड कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर कलर सेलेक्ट कर लेंगे। कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, आप अपनी चॉइस का जो कलर चाहें डाल सकते हैं। मैंने ये सेकंड चुना है। इसके बाद यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट डिटेल डालेंगे और इसको बोल्ड करके आप इसका बैकग्राउंड कलर फिल कर दें। उसके बाद आप यहाँ पर मोबाइल डाल सकते हैं, मोबाइल नंबर, और यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डाल दें। और यहाँ पर आप ईमेल एड्रेस डालेंगे अपना। उसके बाद आप इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर दें। यहाँ पर आप अपना एड्रेस डाल दें। एड्रेस डालने के बाद आपको यहाँ पर अपना फ़ोटो पेस्ट करना है। तो फोटो के लिए आप यहाँ पर ऊपर होम के पड़ोस में इंसर्ट में जाएंगे। यहाँ पर टेबल के पड़ोस में पिक्चर का ऑप्शन होगा, आप पिक्चर पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप अपनी फ़ोटो सेलेक्ट कर लें कोई। उसके बाद इंसर्ट करें। यहाँ पर देखिए फ़ोटो आ चुकी है, इसको आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लें। इसको आप फ़ोटो को रिसाइज कर लें अच्छी तरह से। इसके बाद अगला ऑप्शन जो आता है करियर ऑब्जेक्टिव का है। आप करियर ऑब्जेक्टिव टाइप करें, इसको बोल्ड कर दें और इसका बैकग्राउंड कलर सेलेक्ट कर लें। इसके बाद आप यहाँ पर ऐसे कर्सर को ले जाएंगे, जैसे इसको राइट यहाँ पर कर्सर को रखेंगे ये ब्लिंक करने लगेगा। आपको यहाँ पर बस सिंपली एंटर करना है, ये टेबल बन जाएगी। इसको क्या करेंगे, आप सेलेक्ट करके इसको मर्ज सेल कर देंगे और इसका कलर जो है वाइट कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये टेबल बन गई है। आपको कुछ नहीं करना, बस सिंपली ऐसे ही कर्सर रखना है और एंटर करेंगे, आपको ये टेबल बन के आ जाएगी। तो आप आपको यहाँ पर करियर ऑब्जेक्टिव आपको डालना है अपना। मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, आपको फॉर्मेट में पूरा ऐसे ही मिल जाएगा। आप इसको यहाँ पर टाइप कर दें या फिर अपने लिए लिख लें। मैंने लिखा हुआ है to work with organization that offer challenges, responsibility and decision making opportunity where I can blend my functional and technical knowledge gained from experience for continuous growth and better career prospects. आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं। इसके बाद अगला ऑप्शन जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन का है। तो यहाँ पर आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन डाल लें। मान लीजिए आपने बी ए किया हुआ है तो आप बी ए डाल दें, या फिर एम बी ए किया हुआ है तो एम बी ए डाल दें। मैंने बी ए होम साइंस डाला है, आप अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें डाल दें। उसके बाद आप इसका बैकग्राउंड कलर सेलेक्ट कर लें। अब यहाँ पर आपको इसमें दो एंटर देने हैं। उसके बाद आप यहाँ पर बीच में आएंगे और यहाँ पर आप इंसर्ट में जाके टेबल में जाएंगे और यहाँ पर पांच जो है कॉलम चुनेंगे आप, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर इसमें सबसे पहले आपको डालना है एग्ज़ाम, उसके बाद अगला कॉलम होगा ईयर, और उसके बाद होगा कॉलेज एंड बोर्ड, उसके बाद आप मेन सब्जेक्ट डालेंगे यहाँ पर और यहाँ पर मार्क्स डालेंगे परसेंटेज में। इसको आप सिलेक्ट कर लेंगे और इसको कंट्रोल बी से बोल्ड कर देंगे और यहाँ पर होम पे आएंगे। उसके बाद यहाँ पर आप इसको सेंटर में कर देंगे, आप देख सकते हैं। उसके बाद आप अपना यहाँ कर्सर ले जाएंगे, यहाँ पे रखेंगे और सिंपली एंटर कर देंगे एक बार। इसमें आप डाल दीजिए पीजी, यानी पोस्ट ग्रेजुएट अगर आपने किया है तो आप पीजी सेलेक्ट कर लें, अगर नहीं किया है तो आप यूजी डाल दें। तो फिर पीजी करेंगे तो मुझे यहाँ पर एमए करना पड़ेगा, पीजी एमए डालना है। उसके बाद आप यहाँ पर यूजी सेलेक्ट कर लें और उसके बाद आप इंटरमीडिएट डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे और एंटर करेंगे। सिंपली आपको एंटर करना है, यहाँ पर आप हाई स्कूल डाल दें। उसके बाद कौन से साल में आपने पास किया है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। आपने इंटरमीडिएट कब पास किया है वो भी डाल दें आप, आप इसको डाल दें। उसके बाद आप अपना कॉलेज नेम डाल दें, आप कॉलेज सेलेक्ट कर लें, यहाँ पर कॉलेज डाल दें। आप अपना कॉलेज नेम ओरिजिनल डालें। उसके बाद आपके जो सब्जेक्ट हैं आप अपने सब्जेक्ट डाल सकते हैं, जैसे अपना मेन सब्जेक्ट डाल सकते हैं। यहाँ पर आपका जो भी मेन सब्जेक्ट है आप डाल सकते हैं। यहाँ पर आप अपने सब्जेक्ट डाल दें। उसके बाद अगर स्पेस ना हो तो आप इसको हल्का सा इधर बढ़ा दें। उसके बाद मार्क्स डाल दें, आपने जितने परसेंटेज मिले हो आप उतने डाल सकते हैं। अपने नंबर डाल दें। यहाँ पर आपको हाई स्कूल की जानकारी देनी है, फिर इंटरमीडिएट की देनी है, फिर ग्रेजुएशन की देनी है, अगर पोस्ट ग्रेजुएशन की। अगर इनमें से आपने कुछ नहीं किया है तो आप उसको छोड़ दें। उसके बाद आप इसको सिलेक्ट कर लें और इसका जो है बैकग्राउंड कलर आप यहाँ से दे सकते हैं। उसके बाद अगला ऑप्शन जो है ट्रेनिंग का है। अगर आपने ट्रेनिंग की है कहीं पे तो आप ट्रेनिंग के बारे में बता सकते हैं, या फिर आपने कोई कोर्स किया हुआ है, डिप्लोमा किया हुआ है तो आप उसके बारे में बता सकते हैं। यहाँ पर आप इसका बैकग्राउंड कलर वाइट कर लें। इसमें भी सेम आपको दो बार एंटर करना है। एंटर करने के बाद आप यहाँ पर बीच में एरो को लाएंगे। उसके बाद आप यहाँ पर चार ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, एक ऑर्गेनाइजेशंस का होगा, एक ट्रेनिंग एंड टॉपिक का होगा, ड्यूरेशन का होगा और उसके बाद रिमार्क्स होंगे। तो आप यहाँ पर चार ऑप्शन सेलेक्ट कर लें, इसको एंटर कर दें, या फिर आप यहाँ से भी आप इंसर्ट कर सकते हैं, यहाँ पर दो करके इंसर्ट कर सकते हैं, कोई एंटर करना ज़रूरी नहीं है। यहाँ पर आप ऑर्गेनाइजेशन का नाम डाल दें। उसके बाद ट्रेनिंग का टॉपिक या असाइनमेंट, उसके बाद आप यहाँ पर टोटल टाइम यानी ड्यूरेशन डालेंगे, कितने टाइम में आपने किया है। और उसके बाद आप यहाँ पर रिमार्क्स डालेंगे और इसको सिलेक्ट कर लें। उसके बाद आप इसको सेंटर में कर लें। यहाँ पर ड्यूरेशन को इधर हल्का सा खींच के यहाँ कर सकते हैं, रिमार्क्स को छोटा कर दें। इसको आप अपने हिसाब से सेट कर लें। यहाँ पर बस लाइन पे करके, यहाँ पे लाइन पे रख के आपको स्क्रॉल करना है। आपने जहाँ से ट्रेनिंग की है उसके बारे में आप जानकारी दे सकते हैं और इसका बैकग्राउंड कलर जो है आप सेलेक्ट कर लें यहाँ से। फिर आपने जहाँ से ट्रेनिंग की है उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम डाल दे सकते हैं। मान लो आपने कंप्यूटर कोर्स किया है या कुछ भी किया है तो आप ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन का नाम डाल दें। उसके बाद आपका आपका टॉपिक क्या था या कोई असाइनमेंट था तो उसको डाल दें। कितने टाइम के लिए क्या है आप उसको डाल सकते हैं। आपने दो महीने के लिए, छः महीने के लिए, एक साल के लिए, उसको कंक्लूड कर दें। उस अगला ऑप्शन जो है प्रोफेशनल स्किल्स का होगा। मैंने यहाँ पर प्रोफेशनल स्किल्स के बारे में लिख रखा है, अगर आप अपनी स्किल्स को यहाँ पर लिख सकते हैं। मैंने पहली जो प्रोफेशनल स्किल है जो window operating system, Microsoft Office, Excel, PowerPoint, Word या गुड कम्युनिकेशन, प्रेजेंटेशन स्किल, अगर आपको जो भी आता है आप यहाँ पर लिख दें। उसके बाद अगला ऑप्शन जो आता है बिहेवियरल कॉम्पिटेंस का, तो आप इसको डाल दें। ये सारी चीज़ें आपको फॉर्मेट में मिल जाएंगी, आप वहाँ से इसको कॉपी कर सकते हैं और अपने हिसाब से चेंज करके डाल सकते हैं। इसको आप बैक स्पेस से सही कर लें। आप इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर दें। आप देख सकते हैं आपका रिज्यूम लगभग तैयार हो चुका है। अगला ऑप्शन जो है आपका प्रोजेक्ट का होगा। उसके बाद आपका इंडस्ट्रियल विजिट का होगा। जिन लोगों ने कोई इंडस्ट्रियल विजिट नहीं की है तो ये ऑप्शन छोड़ देंगे वो, और अगर आपने कोई प्रोजेक्ट्स वगैरह नहीं किए तो आप इसको छोड़ सकते हैं। मैंने एक फॉर्मेट दिया हुआ है, आप वहां से उसको डाउनलोड कर लें। प्रोजेक्ट हो गया, इंडस्ट्रियल विजिट का ऑप्शन है अगला, आप इसको यहाँ पर यहाँ पर मान लो आपने किसी एक कंपनी में किया तो उस कंपनी का नाम डालेंगे, सिटी के बारे में बताएंगे उस किस सिटी में कंपनी है, दूसरी कंपनी का नाम, और मान लो एक में किया तो आप एक कर सकते हैं और दो में किया तो आप दो में कर सकते हैं। मतलब जितनी कंपनियों में आपने इंडस्ट्रियल विजिट की आप कर सकते हैं। अगर नहीं किया तो आप इसको छोड़ दें, इसको आप मर्ज भी कर सकते हैं। अगला ऑप्शन जो है आपके एडिशनल इंफॉर्मेशन का है और स्ट्रेंथ और हॉबीज़ का है। तो एडिशनल इंफॉर्मेशन, पब्लिक अचीवमेंट, आपने क्या क्या अचीव किया है। यहाँ पर इसको सिंपली आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद टेबल आ जाएगी। आप इसको बोल्ड करके यहाँ पर बैकग्राउंड कलर इसका चेंज कर दें। यहाँ पर आप अपनी एडिशनल इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। आपने कोई कॉलेज कंपटीशन वगैरह वगैरह, आपने कोई कॉलेज कंपटीशन या फेस्टिवल में भाग लिया तो आप उसके बारे में जानकारी यहाँ पर दे सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसे आ रहा है, तो आप यहाँ पर इंसर्ट में जाइए और इस पर सेलेक्ट करने के बाद पेज ब्रेक पे क्लिक करेंगे, ये ब्रेक हो जाएगा। यहाँ पर चलिए एडिशनल इंफॉर्मेशन ऐड कर देते हैं, आप देख सकते हैं। उसके बाद अगला ऑप्शन जो आएगा आपका स्ट्रेंथ और हॉबीज़ का आएगा। आप इसको चलिए इसमें कुछ स्ट्रेंथ और हॉबीज़ को ऐड कर देते हैं। इसका आप बैकग्राउंड कलर चेंज कर लें, यहाँ से वाइट कलर कर लें। उसके बाद अगर स्ट्रेंथ की बात करें तो मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ कॉन्फिडेंस। मैंने यहाँ पर स्ट्रेंथ में कॉन्फिडेंस और पॉजिटिव एटीट्यूड डाला है, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हॉबीज हॉबीज़ में मैं डाल देता हूँ डांसिंग, हालांकि वो मुझे आती नहीं है। उसके बाद आप अपने हिसाब से डालेंगे अपनी हॉबीज़ को, और लिसनिंग म्यूजिक, ईटिंग समोसा। और आप देख सकते हैं हमारा रिज्यूम एकदम तैयार हो चुका है। यहाँ पर यहाँ पर हम एक कॉप्स यहाँ पर ये अच्छा लगे इसके लिए हम क्या करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे और ड्रॉ टेबल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर इसको हम यहाँ पर ड्रॉ कर देंगे, एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे। उसके बाद प्रोफेशनल स्किल्स की एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे, सॉरी। उसके बाद यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर देंगे और यहाँ पर बिहेवियर कॉम्पिटेंस पे यहाँ पर आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है। यहाँ पर प्रोजेक्ट्स पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे। उसके बाद इंडस्ट्रियल विजिट पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे और एडिशनल अचीवमेंट्स पे। उसके बाद आप हॉबीज़ पे ड्रॉ कर दें एक लाइन। आप देख सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, इसका कलर चेंज कर देंगे, इसको वाइट कलर में कर देंगे। होम पे जाएंगे, यहाँ पर बैकग्राउंड कलर है, आप इसको क्लिक करें, इसको वाइट कर दें। देखिए आप यहाँ पर ये दिखने में अच्छा लगने लगेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं।
ये आप देख लीजिए, आपको दिखने में भी अच्छा लगने लगेगा। उसके साथ आप इसका फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं। इसका मैं करता हूँ टाइम्स न्यू रोमन। हाँ, ये देखिए, आप इसको जो है टाइम्स न्यू रोमन में कर दें, ये और अच्छा लगने लगेगा। हेडिंग्स को आप टाइम्स न्यू रोमन में ना करके एरियल में करें और फॉन्ट जो है आप अपने हिसाब से चेक कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये दिखने में भी अच्छा लगने लगा है। आप देख सकते हैं रिज्यूम को, और आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं फॉर्मेट को। ऐसे ही लगभग पंद्रह से अधिक फॉर्मेट है, आप उसको डाउनलोड कर लें। आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी क्योंकि उसमें सारा फॉर्मेट बना हुआ है, आपको केवल इन्फॉर्मेशन ही डालनी होगी। जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहां पर जाकर उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और अगर आपकी कोई एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट है तो आप मुझे कमेंट में बताएं, उसके लिए वीडियो बना दिया जाएगा। और ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ये वीडियो देखने के लिए और हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।